हेलो गाइस, मैं हूं Abhishek Meena और आज हमारे पास है ओल्ड वाली fortuner 2012 model है ये गाड़ी और ये गाड़ी बहुत ज़्यादा चल चुकी है। टू बाय टू में है ये और तीन हज़ार सीसी का जब इंजन आता था वही वाला इसमें इंजन दिया हुआ है। अब इस गाड़ी में हम देखते हैं कि 12 साल ग्यारह साल हो चुके हैं गाड़ी को, तो 11 साल में गाड़ी में क्या क्या चीज़ें वर्किंग हैं और क्या क्या चीज़ें ख़राब हो गई और उस टाइम पे fortuner में हमें क्या क्या मिलता था, ये सब भी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले मैं बात कर लेता हूँ इस गाड़ी की। तो ये गाड़ी 2012 model है और 11 साल इसको हो चुके हैं गाड़ी को। उस टाइम पे इसका प्राइस था 26 लाख रुपए कैश, 26 लाख रुपए कैश था। और मैं गाड़ी में बताता हूँ आपको गाड़ी में क्या क्या मिलता है। तो पहले फ्रंट से चालू करते हैं तो हमें पहले मिलते हैं प्रोजेक्टर। यहाँ आगे लाइट में प्रोजेक्टर मिल जाते हैं, नीचे हेलोजन फॉग लैम्प मिल जाते हैं और ऊपर भी हेलोजन लाइट है, हेलोजन इंडिकेटर मिलते हैं हमें। और आगे कोई भी पार्किंग सेंसर्स नहीं मिलते हमें। क्रोम ग्रिल, Toyota का लोगो और ये जो है ये हेडलाइट साफ करने के लिए इसमें से वो पिचकारी जैसा निकलता था और मारता था, लेकिन इसका बंद हो चुका है क्योंकि इसको बड़े पापा ने बंद करवा दिया। ये बड़े पापा की गाड़ी है। बाकी यहाँ पे हमें मिलते हैं आर सेवनटीन सत्रह इंच के एलॉय व्हील्स, सत्रह इंच के टायर मिलते हैं हमें। साइड में फुट स्टेप है, यहाँ मिरर पे हमें इंडिकेटर मिलता है। इसके नीचे कोई भी कैमरा नहीं है साइड मिरर पे। बाकी की यहाँ पीछे की बात कर लेते हैं हम, तो हमें पीछे भी हेलोजन लाइट मिलती है, बैक लाइट भी हेलोजन है। और यहाँ पर इसकी बेजिंग दी हुई D four D D three D और थ्री पॉइंट ज़ीरो मतलब तीन हज़ार लीटर का इसका ती, हाँ तीन लीटर का इसका इंजन था, मतलब तीन हज़ार सीसी का इंजन। बाकी यहाँ पे हमें fortuner की बेजिंग मिल जाती है, लोगो मिल जाता है, कुछ ऐसा इसका रियर व्यू है। बाकी यहाँ पे हमें ब्रेक लाइट मिल जाती है, वाइपर मिल जाता है और इसमें बैक कैमरा है। बैक कैमरा यहाँ पे है, ये बैक कैमरा, और यहाँ पे स्टेप नहीं है। बाकी गाड़ी का कुछ ऐसा लुक है, नीचे दो रिफ्लेक्टर भी दिए हुए हैं। इस साइड में बात कर लेते हैं तो वही सेम सब कुछ। और पुरानी fortuner का लुक बहुत ही ज़्यादा बल्कि था और अभी का जो fortuner आ रही है अपनी उसका बहुत ही मतलब ऐसा एरोडायनेमिक उसको थोड़ा सा बना दिया है। बाकी ऐसा कुछ बॉक्सी लुक है। अब मैं बताता हूँ आपको कि गाड़ी में फ्यूल कैपेसिटी कितनी है। तो इसमें 80 लीटर डीजल आता है, ये डीजल है। और गाड़ी 12-13 का माइलेज दे रही है और 11 साल पुरानी होने के बाद भी 11-12 का माइलेज बहुत अच्छा है। और ये गाड़ी चल चुकी है दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ बासठ किलोमीटर, तो बहुत ज़्यादा होते हैं। और गाड़ी में कुछ काम नहीं है, गाड़ी के इंजन में कुछ काम नहीं हुआ है, तो इसीलिए अपनी Toyota जानी जाती है। तो उसके इंजन बहुत दमदार है और अभी भी गाड़ी बिल्कुल नई की तरह चलती है। गाड़ी में कुछ काम नहीं है, बस बाहर से थोड़ा बहुत काम है, वो तो होता रहता है गाड़ियों में। तो अब मैं लेके चलता हूँ आपको गाड़ी के अंदर। गाड़ी में अंदर जाने से पहले मैं आपको गाड़ी की की दिखा देता हूँ। तो ये है कुछ की, नॉर्मल की है, लॉक अनलॉक और फाइंड भी दिया हुआ और ये वर्किंग है ग्यारह साल बाद भी। बाकी गाड़ी के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे हमें कोई भी कीलेस एंट्री का ऑप्शन नहीं मिलता है, नॉर्मल है सब कुछ। बाकी डोर पे हमें चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलते हैं। ये अपने ये कांचों को बंद करने का है, बाकी ये लॉक अनलॉक है। बाकी यहाँ पर हम बात करते हैं तो यहाँ पे हमें हमारे साइड मिरर को एडजस्ट करने के लिए कंट्रोल्स दिए गए हैं। ये साइड मिरर फोल्ड और अनफोल्ड करने के लिए दिए हुए हैं। ये सिक्योरिटी का ऑप्शन दिया हुआ है। ये हमारी हेडलाइट को कंट्रोल करने के लिए दिया हुआ है और ये आगे की हेडलाइट साफ़ करने के लिए जो पानी का वो निकलता है उसका कंट्रोल दिया हुआ है। तो यहाँ पर हमें इलेक्ट्रिक सीट भी मिलती है इसमें और ये आज भी वर्किंग में है भाई, इतने दिन पुरानी होने के बाद। बाकी हम गाड़ी के अंदर चलते हैं तो ये हमारा कुछ ऐसा मीटर है तो हम की को पहले चालू कर लेते हैं। तो ऐसा कुछ बेसिक सा हमारा मीटर है, यहाँ हमारे आरपीएम दिया हुआ है, ये स्पीड है, बाकी हमारे फ्यूल का और ये उसका दिया हुआ है। बाकी गाड़ी हमारी चल चुकी है दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ बासठ किलोमीटर, बहुत ज़्यादा चल चुकी है, ग्यारह साल पुरानी गाड़ी है और कुछ ऐसा हमारा स्टेयरिंग है। नई वाली फॉर्चूनर के मुकाबले ये स्टेयरिंग बड़ा बड़ा है और यहाँ पे हमें म्यूज़िक सिस्टम के कंट्रोल्स मिलते हैं। यहाँ पे हमें ये वाली, ये जो बटन दी हुई है वो इसके लिए, यहाँ क्लॉक व्लॉक वगैरह दी हुई है, इसके कंट्रोल के लिए ये वाली ये दी हुई है। बाकी ऐसा कुछ हमारा अंदर से दिखता है सब कुछ। बाकी इसमें कहीं भी अपना सॉफ्ट टच नहीं दिया हुआ है, पूरी गाड़ी में हार्ड प्लास्टिक है सब कुछ। बाकी एयर बैग मिलते हैं हमें दो इसमें, एक यहाँ है और एक यहाँ पर एयर बैग की बेजिंग दी हुई है। तो कुछ ऐसा हमारा केबिन है अंदर। और ये हमारी टच है, इसमें हमें ना एप्पल कार प्ले मिलता है ना कुछ मिलता है। ब्लूटूथ इसमें हमें मिल जाती है और बाकी का इसमें सीडी भी लगती है और इसमें बैक कैमरा है, तो मैं आपको बैक कैमरा चेक करवा देता हूँ। तो कुछ ऐसा हमारा बैक कैमरा है। अब 10-11 साल पुरानी गाड़ी है तो बैक कैमरा ऐसा ही है, इसमें कोई सेंसर नहीं मिलते हमें रिवर्स सेंसर्स। बाकी नीचे हमें क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है हमें नीचे। और इसकी एसी काफ़ी अच्छी है, बहुत जल्दी गाड़ी को ठंडी कर देती है। बाकी यहाँ पे हमें हेजार्ड मिलते हैं और नीचे रेयर कूलर मिलता है। यहाँ हमें सिगरेट के लिए, सिगरेट जलाने के लिए एक लैंप भी मिलता है ये। तो ये उस टाइम पे सिगरेट विगरेट का रोला चलता था इसलिए। बाकी हमें यहाँ पर एक बारह वोल्ट का सॉकेट मिलता है और यहाँ पे भी एक चार्जर का सिस्टम मिलता है हमें, एक और चार्जिंग सॉकेट मिलता है यहाँ पे हमें। बाकी ये गाड़ी manual है और ये पाँच गियर में आती थी, पाँच और एक छः रिवर्स। बाकी यहाँ हमें कुछ स्पेस मिल जाता है और यहाँ पे हमें गेट पे सॉफ्ट टच देखने को खाली यहाँ मिलता है गेट पे। और यहाँ ग्लास होल्डर है, हमें कप होल्डर मिलता है यहाँ पे एक। और नई वाली फॉर्चूनर में इसको प्रेस करना पड़ता है, लेकिन इसमें हमें ऐसे इसको खींचना पड़ता है।
बाकी गाड़ी में यहाँ पे अपने वाइपर्स के कंट्रोल दिए हुए हैं तो इसमें कुछ भी ऑटोमेटिक नहीं मिलता, ऑटोमेटिक वाइपर कोई सा नहीं मिलता। पीछे के वाइपर और आगे के वाइपर्स के कंट्रोल यहाँ पे यहाँ हेडलाइट के कंट्रोल्स हैं, ऑटोमेटिक हेडलाइट्स भी हमें नहीं मिलती है। बाकी इसके म्यूज़िक सिस्टम की बात करूँ तो हमें दो ट्विटर और चार स्पीकर मिलते हैं। तो एक ट्विटर वहाँ है, एक ट्विटर इस वाले गेट पे, दो स्पीकर आगे वाले गेटों पे है और दो पीछे हैं। बाकी हमें नॉर्मल मिरर मिलता है, मिरर में भी कुछ नहीं है। हाँ नॉर्मल हमें मिरर मिलता है। बाकी यहाँ हमें एक सन ग्लास होल्डर मिलता है। बाकी ये लैंप है, आ, दो लैंप मिलते हैं आगे और दोनों हेलोजन है। बाकी इसके अंदर भी हमें कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। यहाँ लाइट भी नहीं है और इसमें कोई अपना नहीं, इसमें माइक है भाई, इसमें माइक दिया हुआ है शायद, इसमें माइक है। बाकी यहाँ नॉर्मल यहाँ भी कोई लाइट नहीं है, लेकिन इसमें कांच दिया हुआ है। तो कुछ ऐसी है हमारी गाड़ी आगे से। गाड़ी इतनी पुरानी होने के बाद भी मतलब अच्छी लग रही है मुझे तो। बाकी इसकी रिलायबिलिटी तो बहुत है अपने टोयोटा की, तो गाड़ी उस हिसाब से रखी हुई है। बाकी यहाँ पे हमें आर्मरेस्ट मिलता है, तो आर्मरेस्ट में भी काफ़ी जगह है। बाकी यहाँ अगर फोर बाय फोर होती तो यहाँ हमें फोर बाय फोर का एक लीवर देखने को मिलता है। बाकी ये फोर बाय फोर नहीं है गाड़ी। तो बाकी मैं गाड़ी के पीछे लेके चलता हूँ आपको। तो भाई पीछे चलते हैं तो पीछे के डोर ऐसे ही है, जैसे आगे का डोर है वैसे ही है। यहाँ विंडो के कंट्रोल्स मिलते हैं, यहाँ सॉफ्ट टच मिलता है, एक स्पीकर है इसमें, वाटर होल्डर मिलता है और यहाँ पे कुछ खास आप लोग को स्पेस नहीं मिलती है। भाई गाड़ी के अंदर चलते हैं। आ, तो ऐसा कुछ लेग स्पेस है, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है गाड़ी और यहाँ ऊपर भी बहुत ज़्यादा गैप है। बाकी यहाँ हमें एक लाइट देखने को मिलती है, ये भी हेलोजन है। यहाँ हमें एसी, पीछे के एसी के कंट्रोल्स मिलते हैं और यहाँ एक एसी का वेंट मिलता है, यहाँ एसी वेंट्स मिलते हैं और यहाँ पे हमें कप होल्डर मिलते हैं नीचे, कुछ अलग ही है ये। बाकी पुरानी वाली फॉर्च्यूनर में कोई ख़ास फंक्शन नहीं थे, अभी भी ये गाड़ी बस चलाने के लिए और इसकी ड्राइव क्वालिटी प्लस इसकी बैठक बहुत अच्छी है इस गाड़ी की, बस बैठे जाओ आप थकोगे नहीं। साइड में हमें आर्मरेस्ट भी मिलता है एक, तो ये है आर्मरेस्ट। तो कुछ ऐसा आर्मरेस्ट है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, बेसिक सा आर्मरेस्ट है। बाकी पीछे की बात करते हैं तो पीछे भी हमें सीट मिलती है, वो मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। गाड़ी के बूट स्पेस की बात कर लेता हूँ मैं, तो गाड़ी का बूट यहाँ से खुलता है सिंपली, जैसे डोर खोलते हैं हम वैसे ही इसको प्रेस करो और ये खुल जाता है। ऐसा कुछ बैक स्पेस, बैक में मतलब बूट स्पेस है कुछ ऐसा। बाकी मैं सीट खोल के दिखाता हूँ, सीट खोलने के बाद कितना बूट स्पेस मिलता है। गाड़ी थोड़ी सी गंदी हो रही है क्योंकि इसमें ये डीजल धोते हैं भाई। भाई सीट को ओपन करने के बाद हमें कुछ ऐसा बूट स्पेस देखने को मिलता है और इसकी सीटें वैसी ही बंद होती हैं जैसे नई वाली फॉर्च्यूनर की बंद होती है। तो ऐसा कुछ बूट स्पेस है सेम जैसे नई वाली फॉर्च्यूनर में मिलता है हमें। पीछे वाली रो में जाने के लिए हमें इसको उठाना पड़ता है और इसको आगे करना पड़ता है, तब ये वाली सीट उठती है।
तो इसमें दो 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 हैंडल दिए हुए हैं सीट को उठाने के लिए। बाकी हम पीछे की सीट की बात करते हैं तो जैसे ही नई वाली फॉर्चूनर है, उसकी तरह इसमें लेग स्पेस मिलता है बच्चों के लिए है ये सीट। यहाँ पे हमें कुछ स्पेस मिलता है रखने के लिए सामान। और यहाँ पे दो एसी वेंट मिलते हैं हमें पीछे के लिए। यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस मिलता है हमें। तो बस ऐसी है, लेकिन मेरे हिसाब से स्कॉर्पियो है, इनके मुकाबले इसके पीछे की सीटें ज़्यादा अच्छी हैं। और पीछे से व्यू ऐसा कुछ है गाड़ी का। बारह साल पुरानी होने के बाद ऐसी हालत हो गई है गाड़ी की, वैसे गाड़ी अच्छी है। इस वाली फॉर्चूनर में भी नई वाली फॉर्चूनर की तरह यहाँ पर जैक मिलती है, इसको प्रेस करो, यहाँ पर जैक और हमें टूल किट मिलती है। बाकी यहाँ एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जर सॉकेट दिया हुआ है, जो मेरे हिसाब से आगे होना था। आ, मतलब यहाँ यहाँ वाली सीटों के पास पीछे से कैसे काम होता होगा ये मुझे नहीं पता, लेकिन दिया था उस टाइम पे। बाकी अब गाड़ी की इंजन की बात करते हैं हम। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन की, तो हम पहले इसका बोनट खोल लेते हैं। तो यहाँ से हमारा बोनट खुलता है और यहाँ से हमारे फ्यूल के लिए कैप खुलता है। हम बोनट खोल लेते हैं पहले। तो भाई नई वाली फॉर्चूनर की तरह इसमें भी हमें हाइड्रोलिक स्टर्स नहीं मिलते हैं, तो ये टोयोटा वालों को देना चाहिए। एक तो इसका बोनट बहुत ज़्यादा हैवी है, नई वाली का भी बहुत ज़्यादा हैवी है। तो अब इसके इंजन की बात कर लेते हैं, तो इसमें हमें मिलता है तीन हज़ार सीसी का इंजन जो प्रोड्यूस करता है 169 bhp और 343 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो काफ़ी अच्छा था उस टाइम के हिसाब से। और 3000 सीसी का इंजन इसमें आता था। और अब 2000 सीसी का इंजन मिलता है हमें नई वाली फॉर्चूनर में, लेकिन उसमें इससे कई ज़्यादा पावरफुल है वो इंजन। तो बस यही थी वीडियो। बाकी मैं ये बताना चाहता हूँ कि 12-11 साल पुरानी होने के बाद भी गाड़ी की ड्राइव क्वालिटी वही है सेम। और मेरे हिसाब से नई वाली फॉर्चूनर से अच्छा इसका स्टीयरिंग है। नई वाली फॉर्चूनर का स्टीयरिंग थोड़ा सा लाइट है, बट इसकी ड्राइव क्वालिटी बहुत अच्छी है। और 12 साल होने के बाद भी गाड़ी की हर एक चीज़ वर्किंग में है। आ, कुछ कुछ चीज़ें ही वर्किंग नहीं है, जैसे कि आगे से ये थोड़ा सा ठुक गई थी गाड़ी, तो ये हमारे अब भी काम करते हैं, बट ये बाहर नहीं निकलते हैं। यहाँ से पानी वाले निकलने का सब सिस्टम है। चारों पावर विंडो अभी भी काम करती हैं, गाड़ी में कोई काम नहीं हुआ है। पावर विंडोज़ अभी तक काम करती हैं। और हमारे साइड मिरर फोल्ड होने के लिए भी वो भी अभी तक काम करती है गाड़ी में, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। तो इसीलिए टोयोटा जानी जाती है। तो बस यही था वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।